सर्दियों में अगर आपने पालक, सरसों, बथुआ और भी तरह तरह की साग नहीं खाई तो फिर क्या खाई? आइए आज मैं आपको बड़ी ही आसान तरीके से बनने वाली बथुआ साग की झोर बनाना सिखाती हूँ। बथुआ साग में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स के साथ vitamin, fibre and water contents present होते हैं to boost weight loss, glowing skin, to help in digestion and lots of benefit of bathua. तो आइए फटाफट हम अपने रेसिपी की तरफ़ चलते हैं। हेलो फ्रेंड, मैं पूनम Rasoibiharki में आपका स्वागत है। तो हमें जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपी जानने के लिए। यहाँ पे हमने 250 ग्राम बथुआ की साग ली है, जिसकी हम बस पत्तियाँ तोड़ लेंगे और उसकी जो डंडी रहेंगे उसे हम अलग कर देंगे, क्योंकि ये जो सिक है वो मतलब अच्छे से वो पक नहीं पकता है, जिसकी वजह से फिर वो खाने में अच्छा नहीं लगता। तो इसीलिए हम इसकी बस पत्तियाँ ही तोड़ेंगे और उससे जो भी घास वगैरह रहेगा उसे निकाल कर हटा देंगे। ये देखिए हम सारे साग को अच्छे से तोड़ लिए हैं, सिर्फ पत्ते पत्ते ही तोड़े हैं और जो भी इसमें घास वगैरह था उसे हम निकाल कर साफ़ कर लिए हैं। अब हम चलते हैं इसकी अच्छे से धुलाई के लिए के तरफ। तो साग को बड़ी ही अच्छे से धुलाई की जाती है। इसे हम लगभग पाँच छः बार इसी तरह से बर्तन में डालकर धुलाई किए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब तक हमारा पानी नहीं साफ़ होता है तब तक हम उसे अच्छे से बार-बार दूसरे बर्तन में अल्टी पल, अलट पलट कर उसे साफ़ कर लेंगे, ताकि साफ़ पानी हो जाए, फिर हमें पता चले कि हाँ साग हमारा साफ़ धुल कर साफ़ हो चुका है। क्योंकि साग में बहुत मिट्टी होती है, इसकी वजह से हमें आ, साग को बड़ी ही अच्छे से सफाई करनी होती है, आ, नहीं तो फिर ये मिट्टी अच्छा नहीं लगेगा खाने में। अब हमने साग को साफ़ कर लिया। अब इसकी हम बारीक बारीक इसको चॉप कर लेंगे ताकि ईज़िली बहुत अच्छे से ये पक जाए, नहीं तो फिर वो टाइम लगता है। वो तो ऐसे भी पक जाएंगे, बट हम इसे थोड़ी चॉप कर लेंगे, फाइन चॉप कर लेंगे, तो इसकी वजह से ये ईज़िली पक जाएगा, कम समय में ही ये पक जाएगा। यहाँ पे तो फिर एक्चुअली ये ठंडियों में ही बथुआ मिलता है और इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। अगर हम इसे गूगल करके भी आप लोग देख सकते हैं कि इसके कितने सारे बेनिफिट्स हैं। और ये सर्दियों में कुछ समय के लिए आती है तो हमें ज़रूर खाना चाहिए क्योंकि हर साग के अपनी अपनी बेनिफिट्स होते हैं तो बथुआ के भी अपनी बेनिफिट्स हैं। अब हम यहाँ पे सारे साग को अच्छे से चॉप कर लिया फाइन। अब इसे कुकर में डाल लूँगी और फिर इसमें हाफ़ कप पानी डालूँगी। इसमें जब मैं कुकर में डालूँगी अभी बॉईल करने वक्त तो बिल्कुल भी मैं इसमें कुछ नहीं डालूँगी, बस half cup boil half cup water और थोड़ा सा नमक। नमक इसलिए कि साग जल्दी से गल जाए, टाइम नहीं लगे, नमक इसीलिए डालूँगी। तो हमने यहाँ पे हाफ़ कप पानी डाल दिए, थोड़ा सा नमक डाल दी हूँ क्योंकि और भी बाकी का नमक आगे के प्रोसेस में हम डालेंगे। तो यहाँ पे हम फ्लेम चढ़ा के और बस कुकर चढ़ा देंगे और ढक्कन लगा के इसे करीबन ए, ए, दो से तीन विसल आने तक इसे मीडियम पे पका लेंगे। ये अच्छे से ये साग बिल्कुल स्मूथ पक जाए। अब हम एक तरफ कढ़ाई चढ़ा लेंगे, उसमें थोड़ी सी सरसों की तेल डालेंगे क्योंकि ये सारे चीज़ अगर सरसों के तेल में बनाए मस्टर्ड ऑयल में तो इसका टेस्ट अच्छे से इन्हेंस होता है। ये नहीं कि रिफाइन और और अदर ऑयल में in comparison to other oil. तो हम कोशिश करेंगे कि इसे सरसों मस्टर्ड ऑयल में ही बनाएँ, सरसों के तेल में। और इसमें हम डालेंगे जीरा। सबसे पहले हम डालेंगे इसमें जीरा, फिर कटी हुई लहसुन एक से दो कलियाँ, फिर सूखी मिर्च एक से दो, या फिर आप जैसा तीखा खा सके वैसा आप मिर्च डालें। फिर थोड़ी सी जब ये आ, लाल हो जाएगा तड़का तो फिर हम इसमें साग डालेंगे। इसको थोड़ा सा हिलाते डुलाते हुए हम लहसुन, जीरा और मिर्च को अच्छे से पका लेंगे ताकि इसके जो भी फ्लेवर्स हों वो तेल में अच्छे से आ जाए। और वहाँ हमने जो साग को कुकर में डालकर पकाया था उसकी हमने अच्छी सी स्मूथ मिक्सी के जार में डालकर पेस्ट बना लिया है ताकि हमें वो झोर खाने में मुँह में नहीं लगे कुछ भी कि हाँ उसकी कुछ सिक वगैरह कुछ भी, बहुत ही स्मूथ क्रीमी टेक्सचर हो जाता है। आप इसे मिक्सी में ज़रूर चलाएं।
वो कुकर में बिल्कुल पक जाता है, सॉफ्ट हो जाता है, बट इसको थोड़ी सी मिक्सी में स्मूथ पेस्ट बना लेंगे तो बिल्कुल ही क्रीमी टेक्सचर में इसका झोर बनकर रेडी होता है। यहाँ पे लहसुन, जीरा और सूखी मिर्च अच्छी तरह से पक गया है। अब इसमें हम डालेंगे पीसी हुई साग, जिसे हमने ग्राइंड कर लिया था पहले ही। अब इसे हम थोड़ी थोड़ी सी करके साग को धीरे धीरे तेल में डालेंगे। एक बार डाल देंगे तो फिर वो अच्छे से साग मिलता नहीं है, इसकी वजह से हमने थोड़ा थोड़ा करके डाला। अब जो भी साग का पेस्ट था हमने वो सारा डाल दिया है तेल में। अब इसे हम पाँच मिनट तक अच्छे से इसको थोड़ी सी भून लेंगे। साग तो ऑलरेडी पका हुआ है, इसका अच्छा सा फॉर्म पेस्ट है, तो बस हम इसे थोड़ी सी खुशबू आने तक फ्राई कर लेंगे। इससे झोर में अच्छी सी टेस्ट और टेक्सचर भी अच्छा आता है। आप यहाँ पे देख सकते हो कितना अच्छा ग्रीनिश कलर दिख रहा है, बिल्कुल बहुत ही अच्छा ये बनकर रेडी होता है। और जब ये चैनल का नाम ही है बिहार Rasoibiharki, तो फिर मैं सोची कि क्यों ना यहाँ पे कुछ बिहार का ट्रेडिशनल खाना रेसिपी डाला जाए। और यहाँ पे हमने थोड़ी सी हल्दी डाली है। एक्चुअली साग में, किसी तरह की साग में आप बनाओ तो हल्दी का कोई नीड नहीं होता है, बट मैं थोड़ी सी डालती हूँ एज़ पर हेल्दी। एक तो मेडिसिनल होता है और दूसरी हिंदू धर्म में बग़ैर हल्दी का खाना शुभ नहीं माना जाता है। इसकी वजह से मैं इसमें थोड़ी कुछ भी मैं साग वगैरह कुछ कलर तो नहीं आता, बट मैं थोड़ी डालती हूँ। तो अब मैं इसमें नमक स्वाद के अनुसार और थोड़ी हल्दी, और आपने देखा कि मैंने और अदर कोई मसाला नहीं डाली हूँ, बस नमक, हल्दी और जो हमने तड़के में डाला था जीरा, कटी हुई लहसुन और सूखी मिर्च, बस इतना पे हमारा बनकर रेडी हो जाएगा। और मैं इसमें पानी नहीं बल्कि ये ये देखिए मैंने पहले ही चावल बनाकर, जब आप चावल भात बनाओगे तो उसका माड़ निकलता है। आप जिस दिन ये झोर बनाए उस दिन आप चावल पतीला में बनाना कि कुकर में। पतीला में बनाने से चावल का जो माड़ निकलता है हम उसे इस झोर में डालेंगे, ना कि प्लेन वाटर। प्लेन वाटर डालने आप वो भी डाल सकते हो, बट उतना अच्छा स्वाद नहीं आएगा जितना ये माड़ डालने से होता है।
तो आप कोशिश कीजिए कि ये हम माड़ ही डालें, ना कि प्लेन वाटर। तो यहाँ पे सावधानी से धीरे धीरे माड़ को डालिएगा, नहीं तो थोड़ी छींटे पड़ सकते हैं क्योंकि बहुत गर्म होता है ना कढ़ाई, और इधर माड़ भी गर्म था तो फिर आप थोड़ा धीरे सावधानी से इसमें माड़ डालिएगा। हम थोड़ा थोड़ा मार कर डालेंगे और फिर इसको अच्छे से मिलाते हुए आ, मिला मिलाएँगे, नहीं तो फिर वो लम्स पड़ने का डर रहेगा। तो हम इसे थोड़ी थोड़ी डालते हुए और उससे हमें क्वांटिटी भी पता चलेगा कि हमें कितना मार डालना है और कितना नहीं डालना है। तो ये देखिए, अब मैं जितना मुझे डालना था मार, आप भी देखकर क्वांटिटी आपको जितना साग के हिसाब से आपको जितना लगेगा, आप जितना जितने लोग रहेंगे आप उसी क्वांटिटी से आप मार डालिए। और अब इसे हम पाँच मिनट तक बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि ये सारा कुछ पका हुआ है, बस इसकी कंसिस्टेंसी को थोड़ा सा थिक करना है, गाढ़ा करना है। तो हम इसे हाई फ्लेम पे ही पाँच मिनट के लिए बस इसको थोड़ा बॉईल होने छोड़ देंगे कि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी हो जाए। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बिल्कुल। और यकीन मानिए एक बार मेरे कहने से इसे बना कर खाइए और फिर मुझे यहीं पे आकर कमेंट दीजिएगा कि हाँ पूनम तुमने सही बोला था, काफ़ी बहुत ही अच्छा है। ये बिहार का ट्रेडिशनल खाना है जो कि हम लोग सर्दियों में खाते हैं। तो आइए अब हम प्लेटिंग की तरफ चलते हैं। तो जब यहाँ पे बिहार के खाने की बात चल रही है तो क्यों ना हम बिहारी स्टाइल में इसे कुछ प्लेटिंग करते हैं, तो और भी एकदम टेम्पटिंग यम्मी प्लेटिंग से भी बहुत खाने की स्वाद में थोड़ी चेंज आ जाती है। तो हमने थाली में चावल एक तरफ निकाल लिया, भात, और इसको साइड में वो साग की झोड़ आप देख सकते हो कितना टेम्पटिंग, मतलब कितना ग्रीनिश, क्या कलर, मतलब बहुत अच्छा कलर आया है। और इसके साथ हम सर्व करेंगे आलू का भरता, जिसे हम लोग बिहार में चोखा कहते हैं। तो आलू का चोखा या फिर आप भरता कहिए, और कच्ची प्याज, रॉ अनियन और ग्रीन चिल्ली के साथ हम इसे सर्व करेंगे। और ये देखिए हमारा प्लेट बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। तो आप भी इसी तरह बनाइए, खाइए और अपने जो भी अनुभव किया है तो हमारे साथ शेयर कीजिए। यहीं पे आके कमेंट दीजिए कि हमारा ये रेसिपी कैसा लगा, आप लोग को पसंद आई नहीं आई हमारे ट्रेडिशनल बिहार के खाने को। तो इसी तरह से आप बताइए। Okay, tata, bye bye.